नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से हर साइज के ब्लाउज की कटिंग एंड स्टिचिंग। देखिए, अगर आप कितने भी साइज का ब्लाउज बना रहे हैं तो मेन चीज़ है अस्तर। पहले हमें अस्तर पे अच्छे से कटिंग करनी है बराबर, उसके बाद जो हमारा साड़ी का कपड़ा है उस पर कटिंग करेंगे। तो देखिए, चेस्ट हमारी जैसे हमने नाप लिया है तो कपड़े को पहले हम डबल करके रखेंगे। इस तरीके से हमने कपड़े को डबल कर लिया। डबल करने के बाद अब हम क्या करेंगे, जितनी भी हमारी चेस्ट है, चाहे हमारी चेस्ट चौंतीस इंच है या बत्तीस इंच है, उतना हम निशान लगाएंगे। तो अगर हमारी चेस्ट है बत्तीस इंच तो हम सोलह इंच में निशान लगाएंगे, बत्तीस का आधा सोलह। चौंतीस इंच है तो सत्रह इंच में, छत्तीस इंच है तो अठारह इंच। इसी तरीके से हमें अपनी चेस्ट का निशान लगाना है। अब जैसे हमारी चेस्ट है चौंतीस इंच तो हम यहाँ पर सत्रह इंच पे एक निशान लगा लेंगे। इस तरीके से हमने निशान लगा लिया। उसके बाद हमें गुंजाइश लेनी है, तो गुंजाइश में हमेशा आपको ज़्यादा ही लेने के लिए कहती हूँ, हमें तीन इंच लेनी है क्योंकि दोनों साइड हमारा डेढ़ डेढ़ इंच आ जाएगा। तो इस तरीके से हमने ये निशान लगा लिया। अब देखिए, हमें इसको ऐसे करके कटिंग करनी है। अब ये हमारे आगे और पीछे के पल्लर हो गए। अब हम क्या करेंगे, इसमें हमें एक पल्लर छोटा लेना है, एक पल्लर बड़ा लेना है, क्योंकि जो आगे का पल्लर होता है उसमें हम प्लेट डालेंगे तो हमें वो आगे का पल्लर एक इंच बड़ा लेना है। अगर हम 4 Tucks Blouse बनाएंगे तो एक इंच बड़ा लेंगे, अगर हम तीरा वाला बनाएंगे तो डेढ़ इंच बड़ा लेंगे, क्योंकि तीरा कटेगा और फिर प्लेट डालेंगे तो उसके लिए हमें डेढ़ इंच बड़ा लेना है। तो हमें आगे और पीछे के पल्लर लंबाई में छोटे बड़े लेने हैं। पीछे का जितना हमारी लंबाई है उससे हमें एक इंच ज़्यादा लेना है, आगे का हमें पीछे के पल्लर से एक या डेढ़ इंच ज़्यादा लेना है, क्योंकि एक इंच हम 4 टक्स बनाएंगे तो लेंगे, अगर हम यहाँ पे बनाएंगे तीरा वाला तो डेढ़ इंच बड़ा लेंगे। तो इस तरीके से आपको हर साइज में ये ध्यान रखना है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारे शोल्डर है तो अगर हम डीप गला बनाएंगे तो हम यहाँ पे लेंगे पाँच इंच। अगर हम नॉर्मल गला बनाएंगे, जैसे पीछे का गला हमारा छः इंच का रहेगा, सात इंच का रहेगा या आठ इंच का, तो हम साढ़े पाँच इंच लेंगे। इस तरीके से हमें शोल्डर लेनी है। तो यहाँ पे हम जैसे डीप गला बना रहे हैं तो पाँच इंच लेंगे, आरूमल हमें छः इंच लेनी है क्योंकि सिलाई में भी जाएगा ना, तो हमें छः इंच के आरूमल लेने हैं। अब यहाँ पे हमें गोलाई आधा इंच की दूरी रख के हमें गोलाई की कटिंग करनी है और गले की चौड़ाई हम यहाँ पे दो इंच लेंगे, गले की लंबाई छः इंच की लेंगे, आगे का गला है छः इंच, लंबाई हमें छः इंच की लेनी है। उसके बाद ऐसे गोलाई। अब करते हैं आरूमल की कटिंग। एक बात का और ध्यान रखना है, जो आरूमल की कटिंग होती है वो खुली वाली जो साइड है होती है वहाँ पे होती है, जो बंद वाली साइड है यहाँ पे उसकी हमें गले की कटिंग करनी है। तो यहाँ पे देखिए हम आगे और पीछे का जो गला है वो निकाल लेंगे। ये हमारा पीछे का गला हो जाएगा क्योंकि छोटा है लंबाई में, देखिए इस तरीके से, और ये हमारा आगे का है। तो आगे का जो गला है उसकी हम कटिंग करेंगे। छः इंच की लंबाई रखेंगे, दो इंच की चौड़ाई।
आधा इंच हमें आरूमल की कटिंग करनी है यहाँ पे, क्योंकि झोल आती है आगे की साइड, इसलिए ये जरूरी है। अगर आप बाजू में कटिंग नहीं करेंगे तो भी चलेगा, लेकिन आरूमल की कटिंग करना जरूरी है। आधा इंच, चाहे कितनी साइज का ब्लाउज बनाए, आधा इंच यहाँ पे कटिंग करना जरूरी है। अब देखिए यहाँ पे हम गले की कटिंग कर लेंगे। इसके बाद जो जुड़ा हुआ है बीच में उसको ऐसे। अब देखिए हमें यहाँ पे अपना जो निशान है वो लगाना है, तो चेस्ट के हिसाब से हमें निशान लगाना है। अगर हमारी बत्तीस चेस्ट है तो नौ इंच पे लगाएंगे, अगर छत्तीस चेस्ट है तो साढ़े नौ इंच पे, अगर चालीस चेस्ट है तो दस इंच पे। इस तरीके से हमें निशान लगानी है। अब हमें प्लेट का जो टक्स का निशान है वो कैसे लगाएंगे, तो देखिए जितनी भी हमारी चेस्ट है, चालीस चेस्ट है तो हम यहाँ पे दस इंच पे अपना फिटिंग का कपड़ा निकाल लेंगे, छत्तीस चेस्ट है तो हम यहाँ पे नौ इंच पे अपना फिटिंग का कपड़ा निकाल लेंगे। ये फिटिंग का कपड़ा निकालना जरूरी है। उसके बाद इसका हम ऐसे करके आधा करेंगे, देखिए इस तरीके से आधा करने के बाद ये हमारी जो बीच की प्लेट रहेगी वो हमारा इस तरीके से निकलेगी। देखिए इस तरीके से ये हमारी बीच की रहेगी। अगर चालीस चेस्ट है तो इस तरीके से करेंगे तो यहाँ पे आएगा निशान। इस तरीके से हमें अपने टक्स जो प्लेट है वो निकालनी है, चाहे वो कितनी भी साइज की हो, इस तरीके से। अब देखिए जो चार प्लेटें हम डालते हैं ना, वो हमें दो दो इंच की दूरी रखनी है। यहाँ पे दो इंच की दूरी, यहाँ पे भी दो इंच की दूरी, दो दो इंच की दूरी रख के हमें प्लेटें निशान बनाना है। उसके बाद जो हमारा, अगर हमारा नौ इंच का निशान है तो यहाँ पे एक प्लेट, अगर दस इंच का निशान है तो यहाँ पे, और साढ़े नौ इंच का है तो भी यहाँ पे जो हमारे ये निशान है इस तरीके से ये हमारी आगे वाली प्लेट आएगी। अब जो पीछे का गला है वो आप अपनी मर्जी से रख सकते हैं, चाहे दस इंच का भी रख सकते हैं, ग्यारह इंच का भी रख सकते हैं, क्योंकि हमने इसके जो शोल्डर लिए है वो लिए हमने यहाँ पे पाँच इंच, तो दो इंच की ये चौड़ाई है। और अगर आपका कपड़ा इस तरीके से मोटा है तो गले को अंडरग्राउंड बना सकते हैं, इसमें बुकरम नहीं लगानी पड़ेगी। इसको बनाना बहुत सरल है, वो मैंने आपको बताया है, तो प्लीज चैनल में जरूर देखें। ये वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, आप उस पर क्लिक कीजिए, ऊपर लिख के आएगा वीडियो, फिर आप उस पर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। और बाजू की कटिंग जो छोटी बड़ी बाजू है वो मैंने अलग से बनाई है, क्योंकि बाजू निकालना बहुत कठिन है, छोटा कपड़ा होता है उसमें से हम बाजू कैसे निकालें, तो मैंने वो वीडियो अलग से बताई है बाजू की। तो देखिए जैसे मैंने आपको बोला ग्यारह इंच का हम गला भी बना सकते हैं पाँच इंच के शोल्डर लेने के बाद। और यहाँ पे हम कोई डिजाइन बनाना चाहें तो डिजाइन भी बना सकते हैं इस तरीके से, बिगर बुकरम के बना सकते हैं इसको हम इस तरीके से। और पीछे की प्लेट है तो देखिए वो भी हमें अपनी चेस्ट के हिसाब से लगानी है। अब जैसे हमारी चेस्ट है बत्तीस इंच, तो हम यहाँ पे इस तरीके से निशान लगा लेंगे। उसके बाद पीछे की प्लेट हम यहाँ पे चार इंच पे निशान लगाएंगे। अगर हमारी चेस्ट है छत्तीस इंच। तो हम यहाँ पे इस तरीके से निकाल लेंगे अपना जो फिटिंग का कपड़ा है। फिर हम यहाँ पे निशान लगाएंगे, वो लगाएंगे साढ़े चार इंच पे। इस तरीके से हमें प्लेट निकालनी है। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है, क्योंकि मैंने आपको हर साइज का ब्लाउज बताया है कि किस तरीके से आपको प्लेट का जो निशान है वो लगाना है। और अगर आपका कपड़ा मोटा है तो आप पीछे का गला अंदर ग्राउंड बना सकते हैं, आगे का जो गला है उसमें आप तिरछी पट्टी करके लगा के उसको तैयार कर सकते हैं। और लगाने के बाद तिरछी पट्टी को तो तुरपाई आप बाद में करें उसमें, फिर आप यहाँ पे सिलाई लगा लें, जोड़ लें। फिर जो पट्टी है तिरछी उसको अंदर की साइड दबा के तो यहाँ पे जो सिलाई दिखाई देती वो भी दिखाई नहीं देगी, अंदर की साइड हम तुरपाई कर लेंगे। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कुछ पूछना या सीखना है तो प्लीज नीचे कमेंट करें। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।